गुड मॉर्निंग बच्चों। आज हम लोग हमारा परिवेश में पाठ दो, पास पड़ोस का रिवीजन करेंगे। तो चलो सबसे पहले हम प्रश्नों का उत्तर देखते हैं। पहला प्रश्न है, इरफान काका की झोपड़ी किस मौसम में गिरी? तो इसका उत्तर होगा, इरफान काका की झोपड़ी बरसात के मौसम में गिरी। रमन, विवेक और राधिका ने इरफान काका की क्या सहायता की? तो इसका उत्तर है, रमन, विवेक और राधिका ने टूटे सामान को छांटकर अलग किया, घर के सामान को ठीक से लगाया और घर की सफाई की। प्रश्न नंबर तीन, झोपड़ी बनाने के लिए बांस और पुआल किसने दिया था? तो इसका उत्तर होगा, झोपड़ी बनाने के लिए पुआल सरला दीदी ने और बांस तनवीर चाचा ने दिया। चौथा प्रश्न, पड़ोसी किसे कहते हैं? तो इसका उत्तर है, पड़ोसी जो हमारे घर के आसपास रहते हैं हम उन्हें पड़ोसी कहते हैं। अब सही और गलत कथन है। मैं एक कथन बोलूँगी, अब आपको बताना है कि वो सही कथन है कि गलत कथन है। पहला कथन, पास पड़ोस के लोगों को प्रणाम या सलाम करना चाहिए। सही कथन, क्योंकि हमें अपने आसपास के लोगों को प्रणाम या सलाम करना चाहिए। दूसरा कथन, ज़रूरत पड़ने पर पड़ोसी की मदद करना, यह भी कथन क्या है? सही कथन है। तीसरा कथन, अपने पड़ोसी की बुराई करना, यह गलत बात है, हमें अपने पड़ोसी की बुराई नहीं करनी चाहिए। चौथा कथन, पड़ोसी के साथ मिलकर त्यौहार मनाना, यह कैसा कथन है? यह सही कथन है, हमें अपने पड़ोसी के साथ मिलकर त्यौहार मनाना चाहिए। अंतिम कथन, पड़ोस के बच्चों के साथ मिलकर खेलना, यह कथन भी क्या है? सही, हमें अपने आसपास बच्चों के साथ मिलकर खेलना चाहिए। थैंक यू बेटा, आप लोग इसे एक बार फिर से रिवाइज करिए और अपनी परीक्षा की तैयारी अच्छे से करिए। Good bye.